नमस्कार दोस्तों, आप शभी का बहुत बहुत स्वरागतेद दोस्तों एक देवी महिला आपको राजा बनाने वाली है शमेर एती आप जान लों कि यहाद देवी महिला आखर कौन है जहें दोस्तों, आपको बता दें कि उसका चरण ही कुछ इतना खास है कि आपके घर में पढ़ते ही आपका घर मंदिर बन जाएगा जे दोसों आज कई है वीडियो आप शबी के लिए बहुत ही ज़्यादा महल पुन और बहुत ही ज़्यादा खाश रहने वाली है तो दोसों हम आप शबीशे आगरा करेंगे कि आज के इस वीडियो को आप बिल्कुल ही मीशना करें और दोसों सुरूश लेकर अंत तक जरूर देखें कि दोसों आपने अपने जिनकाल में बहुत शारी वीडियो देखें हैं और बहुत शारे बातों को आपने जाने हैं लेकिन दोसों आठके इस वीडियो को आप अंध तक देख लीजिए आपको बिल्कुली यकीन हो जाएगा कि आखिर आपके हिंदगी में वह कौन सी इस तरी है कौन सी महिला है जो कि आपको राजा बना शक्ती है तो दोसों हम आप लोगों से शर्व पर्थम विनती करेंगे क कि जो भी मातारानी के शच्चे भकते हैं वीडियो को एक लाइक अभी कर दें और कमेंट बॉक्स में शच्चे बन से जय माता दिलिग दें मातारानी की किरपा आपके युनकाल में शदेव रहेगी दोस्तों आपको बिताते कि हर एक शपल इंसान की पीछे उनकी कम्याभी मातारी के पीछी एक नाएक आउरत का हां तभशो होता है। दोस्तों आप जानते हैं लेकिन दूसरओं कि युनकाल में में एक अश्वी महिला है और अश्य और तै यह शीद देवे स्तरी है जो कि आपको राजा बना सकती है आपके भागय वदाई कर सकती है आपकी युनकाल में वे शबी कुछी आपको लाकर दे सकती है जिनकी आप कामना करते हैं जे दोसों आपको बता दें कि आने वाले कुछी शमय में अगले 24 गंटों में अगले 36 दूप में हमें अपना परिणाम और शीद राप्त होता है जो कि आपके जीवन को बिल्कुल ही पूरी तरह बदल देगी और आपकी जुनकाल में आपको हर परकार की शमर्शाओं से भी चुटकर देराने वाले शावित होंगे विकट प्रस्तितियों में आपका साथ देने कि या इस्तरी आपके आस पडोशके भी हो सकती ही जो कि आपसे अच्छी तरह से बात करते हैं आप उनकी बातों में कभी ध्यान ने देते हैं लेकि दूस्तों आप अगले 24 गंटों में या फिर अगले 36 गंटों तो आप इस बात पर गौर कीजिएगा कि कौन सी इसी देव करते हैं दोशों आप उन्हें यह समझ सकते हैं कि वहीं इस्तरी हैं जो कि आपको राजा बना शक्ति हैं तो दोसों आपको यहाँ बात समझ लेनी चाहिए कि वही इस्तरी है जो कि आपको राजा बना शक्ति है जे दोसों और आने वाले 36 गंटों में आपको यहाँ इस्तरी मिलने वाली है जे दोसों तो दोसों अगले 36 गंटों के अंदर आपको क्या-क्या शावधनी रण की चाहि यह सब जानना भी आप शुवे के लिए बहुत ज्यादा आवश्यों होंगे तो दोस्तों आगे वीडियो को अंतर तक दिखिएगा हम आपके जुनकाल में आने वाले करते हैं शुरुआत करते हैं एक महत्मुन बात से जो कि आने वाले 36 घंटों में आपको बहुत ज़्यादा काम्याभी दिराने वाशावित होंगे इस इस्त्री को पहचानने में काफी ज़्यादा मदद करेंगे जे दोस्तों दोस्तों एक उत्तम और परिपुर्ण शमन कोई किया जाए तो एशा शमन श्वेंगी परिपुर्ण और प्रेम शे भर जाता है शमन को प्रगाड़ और उत्तम बनाने के लिए कोशिश दोनों और शे की जाने चाहिए जै दोस्तों तो दोस्तों और आपको यह बात यह बातों का अप्शुन पाए हैं तो दोस्तों वीडि आप शिवे की जुनकाल में क्या-क्या पदलाव करेंगे दोस्तों यह जो शमय होंगे आपके लिए सोच विजार और आत्मिन रेक्चन करने का शमय होगा आपको बदा दें कि यह अचाना की कोई अशंभाव कारी भी शंभा हो सकता है आप पुनी कुशलता और समयधारी द पर हावी ना रहे घर में भी भायों के साथ किसी परकार का बाद बाद संभाव है प्रन्तु आप अपने समयधारी वह फिर अपने वयवार को शलता दोरा उसे निप्टाने में भी जो है सक्षम आवस रहेंगे इसके साथ दोस्ते यह शमय आपके लिए समय होगे आपको ब पर बिश्वास रखें बातें अभी आपके पक्ष में ही होगी लेकिन जरत से अधिक वक्त लगने की वज़शे मर में चंचलता भी बज़ सकती है और शुप्राद दोस्ते यह शमय आपके लिए उसे होंगे आपको बता दें कि दोस्तों यह जो समय होंगे आपके लिए उ कई परिशानियों से रहात दिलवाने वाली है तो दोस्तों यह शमय मित्रों की आप शला पर विश्वास कर सकते हैं इसको प्राहंत किसी महत्पुन कारी में पारिवरिक वरिश्वात से की श्रहमेति अवश्यले ध्यान रखिए कि कोई भी अनुचित कार्य आपके लिए प शक्लिक दायक हो शकता है नई मित्रों के साथ परिशे बढ़ाने की अवश्वता होगी जिसके दोरा आपका नीजी भुष में फायदा भी हो शकता है वैपार में शम्मदित बातों को रिक्ष लेने से पहले अपने शमता को प्रक्ष्णा आपके लिए आउश्व होगा औ आपको बता दें कि यश्व में आपको कोई अवश्व नई उपलवदी हासिल होंगी भूमीद जायदात से समझेद कोई एहम काम भी अश्व में संपन हो शकता है अध्यात्मे कारियों में भी आपकी यश्व में रूची रहने वाली है इसके साथ समय होंगे आपके लिए अनिता बिन बात के कुछ रिस्ते में ख़टास हो सकते हैं इस पर आपको इश्व में ध्यान देने की आवश्व नहीं होंगी आपको बता दें कि भवश्व काल से जुड़ी बातों की अधिक चिंता करने से वर्तमान में हो रही शकारत्मग बातों की तरफ से आप अपने ध्यान को नहीं दे पाएंगे आपको बता दें कि मिल रही प्रस्तिति का पूरा आनद लेने की यश में आप कोसिज करें क्यों यह प्रस्तिति आपके भष्ष के लिए बहुत बढ़ा उप्लवदी शाक्त होगा और शकुब रांद उसे आपके लिश्म होगी आपको बता दे कि दोस्तों अपनी कार्य शंता पर विश्वास करना आपको अपने लप्ष्यों को प्राप्त करने में शफल बनाएगा शंप्रति के बटवारे शंबंदी कोई कारी भी यश में किसी की मत्ता से हलोश रखता है संतान की केरियर और सिल्सा समधिक किसी चिंता का समधान आप आपको रहात देगा और इसको प्राम दूस्य श्मी आपके लिए समयोंगे आपको बता दें कि भाउकता और उदर्ता में लिए गए निरले नुक्सान देह रहेंगे इसलिए अपनी इस कमजोरी पर बीज़े हासिल करना श्मी आपके जरूरी होगा अत्य देख गुष्या अधिक ध्यान देने की अश्मी आपको आशक्ता होंगी आपकी नरब शौभाव का कोई गरत फायदा भी इसमी उठा सकता है इसलिए दोस्तों यह जो समय होंगे आपके लिए खुद के लिए शही वक्त पर खड़ा होना आपको यह में शिखना होगा और इसको ब्राद दो ऐस में अगर आपकी केरेर को लेकर बात करें रठात आपके वयशाय की तो दोस्तों यह वयपार में नई पाटियों की तथा नई लोगों के साथ वयवार करते हैं शावधानी बढ़ते क्योंको दोस्तों यह जो शमय होंगे आपके लिए दोकादरी होने की अशंगा लग ही है इसलिए यह समय आपको शावधन रहने की आशकता होंगी किछी को भी पेशा उधार ना दे और नहीं कहीं पर आश्मी निवेश कर रहें क्योंकि दोस्तों यह आपके लिए नुक्षान दे हो यह आपके लव लाइफ के लिए आपके पारवर जीवन के लिए जय समय होगे आपको बता दें कि वह उशाव के परिशानियों को अपने पारवर जीवन पर हवी नौँ होने दें यवाओं की दोस्ती प्रेम शमंदों में यह में तबदील हो शक्ती है जो कि आपके लव स्वास्त ठीक होगा मईलाओं अपने स्वास्त के प्रती ज्यादा जाकरू रहें यह आपके स्वास्त में बहतर होंगे